Bhagalpur ज़िले में सरकार और स्थानीय जिला प्रशासन की लाखों कोशिशों के बावजूद अस्पताल पर दलाल भारी पड़ते दिख रहे हैं। आलम यह है कि हर दिन लाचार और गरीब मरीज़ इनकी चुंगल में फंसकर ठगे जा रहे हैं और अस्पताल प्रशासन जानकर भी अनजान बने हैं और इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रहा है, जिससे अस्पताल प्रशासन ही नहीं, शासन की साख पर भी गहरा स्याह धब्बा लग रहा है। ताज़ा मामला सजौर थाना क्षेत्र की चकनारायणपुर गाँव निवासी उन्नीस वर्षीय प्रमीला कुमारी की है, जो bhagalpur की सदर अस्पताल पहुँची और अपनी मेडिकल जांच के लिए दो रुपये का पुर्जा भी कटवाया। इस बीच एक महिला दलाल खुद को आशा बता बेहतर इलाज का झांसा दे प्रसूता का पुर्जा उसके हाथ से ले लिया और सीबीसी जांच कराने के लिए पीड़िता और उसकी मां को साथ ले डॉक्टर अश्वनी कुमार चौधरी मेमोरियल की निजी जांच घर पहुंच गई, जो अस्पताल से महज चंद ही फासले की दूरी पर है, जहां लैब टेक्नीशियन छोटू द्वारा पीड़िता का ब्लड सैंपल लिया गया और 12 अक्टूबर को जांच रिपोर्ट देने की बात कहकर उन्हें चलता कर दिया गया। इस बीच महिला दलाल द्वारा पीड़ित मां बेटी से 550 रुपये भी ठग लिए गए। सूचना पर जब हमारी टीम अस्पताल पहुंची और पीड़ित मां बेटी को ढूंढ निकाला, मामले में जो तस्वीर सामने दिखी वो हैरान व चकित करने वाला था। पांच माह गर्भ से पीड़ित प्रमीला अपनी मां के साथ अस्पताल परिसर में बेहद परेशान थी, जिसे अस्पताल के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी ए के मंडल द्वारा डांट फटकार कर सिर्फ इसलिए भगा दिया गया कि वो पत्रकारों से बात करती दिखी। हालांकि पीड़िता ने अपने साथ घटित घटना को लेकर सीएस डॉक्टर उमेश शर्मा को एक लिखित आवेदन भी दिया और न्याय की गुहार लगाई। उसने शिकायत में गोलाडीह प्रखंड की माछीपुर की आशा बबीता देवी को आरोपी बताई है और सरकारी अस्पताल के बाहर बेहतर जांच के नाम पर निजी जांच घर से जांचोपरांत पाँच सौ पचास रुपये की ठगी की भी बात कही। मामले को सीएस डॉक्टर उमेश शर्मा ने गंभीरता से लेते हुए दलाल को चिन्हित कर धरपकड़ करने का निर्देश भी दिया है। बहरहाल दो रुपये में सरकारी इलाज अब गरीब मजलूमों को भारी पड़ने लगा है। मुमकिन है सदर अस्पताल परिसर में आपके मोबाइल का नेटवर्क धोखा दे जाए, लेकिन दलालों के नेटवर्क से आप शायद ही बच पाएं। उनकी पहुंच और हनक ओपीडी से लेकर वार्डों तक दिखती है, जो न सिर्फ मरीजों की जेब को ढीली कर रहा है बल्कि अस्पताल प्रशासन और शासन की साख पर भी बट्टा लगा रहा है। bhagalpur से कुणाल शेखर की खास रिपोर्ट। नाथनगर थाना क्षेत्र के गोसाईदासपुर श्रीरामपुर मुख्य मार्ग के बीच सड़क पर बीते शुक्रवार देर रात एक पिकअप गाड़ी अचानक धू धू कर जल उठी। सूचना पर पहुंची फायर ब्रिगेड की टीम ने करीब आधे घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। मिली जानकारी के मुताबिक स्थानीय ग्रामीणों को सूचना मिली कि गोसाईदासपुर श्रीरामपुर मुख्य मार्ग पर एक पिकअप गाड़ी धू धू कर जल रही है। सूचना पर पहुंचे ग्रामीणों ने घटना की जानकारी नाथनगर थाने को दी। वहीं फायर ब्रिगेड की टीम को उक्त गाड़ी से एक नंबर प्लेट भी मिला है। हालांकि गाड़ी में कोई भी नंबर प्लेट नहीं लगा था। वहीं नाथनगर इंस्पेक्टर मोहम्मद सज्जाद हुसैन ने बताया कि आग कैसे लगी, कारणों का खुलासा नहीं हो पाया है। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है।
भागलपुर हंसडिया राजमार्ग पर देर शाम शराब के नशे में हाईवा चालक ने ऑटो को कुचला। मौके पर ऑटो चालक गंभीर रूप से घायल हो गया। आनन फानन में ऑटो चालक को जगदीशपुर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जिसके बाद बेहतर इलाज के लिए मायागंज भागलपुर भेज दिया गया। हाईवा चालक को जगदीशपुर थाना पुलिस ने मौके पर गिरफ्तार कर लिया। प्राप्त जानकारी के अनुसार संध्या सात बजे रजौन की ओर से आ रही ट्रक भागलपुर की ओर जा रही थी। तेज गति में आ रही हाईवा ने जगदीशपुर शिव मंदिर के ठीक सामने धक्का मार दिया, जिससे वो घायल हो गए। शराबी चालक ने गाड़ी को तेज गति से दौड़ाया। घायल को स्थानीय अस्पताल पहुँचाया गया। पीड़ित की स्थिति नाजुक थी, जिसके कारण उसे मायागंज अस्पताल भेज दिया गया। थाना अध्यक्ष श्रीकांत चौहान ने कहा कि मौका वारदात से चालक को गिरफ्तार कर लिया गया है। बताया जा रहा है कि वो बालू लेकर बाईपास तक जा रहा था। वहीं लोगों ने कहा कि मौत बनकर दौड़ती तेज गति की ट्रक पर प्रशासन का कोई नियंत्रण नहीं है, जिस कारण आए दिन ऐसी दुर्घटनाएँ घटती रहती है। भागलपुर जिले के सुल्तानगंज में अपराध थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। अपराधी लगातार पुलिस को चुनौती दे रहे हैं, लेकिन पुलिस अब तक एक भी वारदात में सफलता हासिल नहीं कर पाई है, जिसके कारण अपराधियों का मनोबल दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। एक और जहां दिन दहाड़े आलू व्यवसायी की हत्या, कोऑपरेटिव बैंक में हुए लूटपाट का खुलासा अब तक पुलिस नहीं कर पाई। इतनी बड़ी घटना लोगों के जहन से उतरी भी नहीं थी कि अपराधियों ने फिर से एक बार पुलिस को चुनौती देते हुए एक मेडिकल व्यवसायी को पत्र भेजकर 20 लाख रुपए की रंगदारी की मांग कर डाली, जिससे कि पुलिस का सरदर्द बढ़ गया है। एक और जहां दुर्गा पूजा चल रहा है, वहीं अपराधी लगातार आपराधिक घटना को अंजाम दे रहे हैं। घाट रोड स्थित जयसूर्या मेडिकल व्यवसायी से अपराधियों ने पत्र भेजकर 20 लाख रंगदारी की मांग की। पैसे नहीं देने के एवज में जान से मारने की धमकी भी दी है, जिससे कि मेडिकल व्यवसायी दहशत में है। वहीं इसको लेकर मेडिकल दुकान के संचालक दिनकर मंडल ने थाने में आवेदन देकर जान माल की सुरक्षा की गुहार लगाई है। दिए गए पत्र में अपराधी का जिक्र है कि यदि दो दिन के अंदर पैसे नहीं मिलते तो पूरे परिवार को जान से मार देंगे। इसके बाद से पूरा परिवार दहशत में है। दिनकर मंडल ने बताया कि मेडिकल दुकान पर अपना दुकान चला रहे थे, तभी एक हेलमेट लगाए एक व्यक्ति दुकान पर पहुंचा और एक पुर्जा दुकान में फेंक कर भाग जाने के बाद जब पुर्जा को खोला तो उसमें गाली गलौज व पैसे की मांग और मोबाइल नंबर अंकित था, जिसमें बताया गया कि इस मोबाइल नंबर पर हमसे बात कर पैसे दे। गौरतलब है कि 2014 में भी मेडिकल व्यवसायी से मोबाइल के जरिए रंगदारी की मांग की गई थी। पूरे मामले को लेकर सुल्तानगंज थाना अध्यक्ष लाल बहादुर ने बताया कि दिए गए आवेदन पर पुलिस जांच कर रही है, जांच उपरांत उचित कार्रवाई की जाएगी। भागलपुर के नवरात्र के दूसरे दिन भीकनपुर के सरिता सिन्हा एवं राजीव सिद्धार्थ के घर नवरात्र पूजा के दौरान रात 12 बजे एक साथ चार ब्रह्म कमल खिला, जबकि ब्रह्म कमल फूल मानसरोवर इलाके में खिलता है और वो भी 12 साल में सिर्फ एक बार। माँ दुर्गा की पूजा की जो महत्ता है वो अपरंपार है, लेकिन इस खास मौके पर ब्रह्म कमल का खिलना और उसे देख पाना यानी खिले हुए ब्रह्म कमल का दर्शन जीवन की सारी मनोकामना को पूर्ण करती है।
सरकार बाड़ी के पुजारी विप्लव भट्टाचार्य कहते हैं कि ब्रह्म कमल फूल ब्रह्मा जी के हाथों में होता है, जबकि ब्रह्मा, विष्णु और महेश के तेज से दुर्गा माता की उत्पत्ति हुई है। इसी कड़ी में ब्रह्मचारिणी माता के आगमन के दिन अगर ब्रह्म कमल का फूल दर्शन हो जाए तो देखने वाले धन्य हो जाते हैं और सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं।
एक तो ब्रह्म कमल का देखना ही अहोभाग्य है मेरा, क्योंकि ब्रह्म कमल दिख दिख जाना बहुत ही सौभाग्य की बात है। ये बारह साल में एक ही बार खिलता है और मानसरोवर के वहीं पे ये फूल खिलता है बर्फ के अंदर। तो यहीं पे ये फूल खिलना कैसे खिला ये तो माँ के व्यापार है, वो तो हम नहीं बोल सकते। ब्रह्मा के हाथ में रहता है और ब्रह्मा विष्णु महेश्वर तीनों के तेज से माँ दुर्गा का उत्पत्ति हुआ है। तो इसी भाग से अगर हमको आ रहा है जो माँ के अशेष कृपा है एवं ब्रह्मा जी का भी एक कृपा है जो ब्रह्म कमल भागलपुर में खिला है और माँ को आज चढ़ा भी है।
भागलपुर के नौगछिया में 27 नवंबर को तरासना फाइनेंशियल सर्विस लिमिटेड के कलेक्शन पदाधिकारी कृष्ण मुरारी के साथ हुई लूटपाट की घटना का पुलिस ने उद्भेदन कर लिया है। नौगछिया एसपी सुशांत कुमार सरोज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर बताया कि घटना के उद्भेदन के लिए अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी नौगछिया के नेतृत्व में विशेष टीम का गठन किया गया। पुलिस टीम ने तकनीकी और वैज्ञानिक अनुसंधान के आधार पर छापेमारी करते हुए धोबनिया बासा से पूर्णिया निवासी राजेश मंडल को धर दबोचा। पुलिस ने उसके पास से लूटा हुआ एक बड़ा और एक छोटा मोबाइल, एक फिंगरप्रिंट डिवाइस और एक हेलमेट बरामद किया है।
अभियुक्त थे तीनों अभियुक्त। इन लोग भी कदवा और टाउन थाना का घटना घटा था, तीनों में वो शामिल थे।
हाँ
वहाँ हम लोगों ने वैज्ञानिक अनुसंधान से भी इस चीज़ को देखा है और प्रमाण भी हमें मिला है। उसके अलावा जो खड़ी घटना घटी थी सात आठ को, जो संतोष कुमार हैं भारत फाइनेंस कंपनी के खगड़िया से आ रहे थे ससुराल मुरली चंखरा,
हम्म हम्म
उसके साथ ही लूट घटना घटी थी चकमैदा के पास।
चकमैदा के पास।
उसमें भी हमारे जो टीम गठित है एसडीपीओ नौसा के नेतृत्व में, अन्य पदाधिकारी और हैं थाना प्रभारी हैं इसमें शामिल। उसका शामिल मनोज मंडल, पेसर नकुल मंडल, साकिन बकिया दियरा, थाना बरारी, जिला कटिहार को भी गिरफ्तार किया गया। ये धर्म काटा जगह है खरीद चौक के पास में, वहीं से उसको, उसके पास भी जो लूटेड स्क्रीन टच मोबाइल था वो भी बरामद किया गया, जो मैं अभी प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा हूँ, अभी नहीं लाया गया क्योंकि लेट हो जाता है।
भागलपुर के सुंदरवती महिला महाविद्यालय में इंटरमीडिएट में नामांकन को लेकर छात्राओं और अभिभावकों ने जमकर बवाल काटा।
दरअसल छात्राएं उस समय आक्रोशित हो गई जब कॉलेज के प्राचार्य ने दुर्गा पूजा के बाद इंटर में नामांकन की बात कही, जबकि तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय के सभी अंगीभूत कॉलेजों में इन दिनों इंटर में नामांकन की प्रक्रिया चल रही है। प्राचार्य रमन कुमार सिन्हा के द्वारा कॉलेज में कर्मचारियों की कमी का हवाला देते हुए पूजा के बाद नामांकन की बात कहे जाने और नामांकन फॉर्म भरने का डेट इस दौरान समाप्त हो जाने की जानकारी मिलते ही छात्राएं आक्रोशित हो गईं, जिसके बाद छात्राओं के समर्थन में उनके अभिभावक भी पहुंच गए। छात्राओं ने कार्यालय के समीप प्राचार्य के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर के सभागार में आत्मा योजना अंतर्गत किसान पुरस्कार, सर्वश्रेष्ठ समूह पुरस्कार एवं देसी किसान पुरस्कार का आयोजन किया गया। समारोह में मुख्य अतिथि बिहार सरकार और बिहार कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह के द्वारा 2020-21 अंतर्गत जिले के सभी 16 प्रखंडों में धान, गेहूं, आलू, दूध, मछली पालन क्षेत्र में सर्वाधिक उत्पादन करने वाले कुल छियासठ किसानों को किसान सम्मान राशि प्रत्येक किसान को दस हजार रुपये एवं अंग वस्त्र द्वारा सम्मानित किया गया। जिले स्तर पर उक्त क्षेत्र में सर्वाधिक उत्पादन करने वाले कुल पाँच कृषकों को किसान गौरव पुरस्कार की राशि पच्चीस हजार रुपये और प्रशस्ति पत्र प्रदान कर अंग वस्त्र द्वारा सम्मानित किया गया। आत्मा के द्वारा गठित किसान हित समूह के सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार 2020 के लिए चयनित किसान हित समूह एवं प्रशस्ति पत्र प्रदान किया गया। आत्मा द्वारा संचालित कार्यक्रम अंतर्गत प्रशिक्षण एवं आत्मा भागलपुर का प्रमाण पत्र वितरण किया गया। इस मौके पर कृषि मंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि राज्य के किसानों द्वारा कृषि एवं अन्य क्षेत्रों में भी मजबूती से कार्य करना पड़ेगा, क्योंकि हम बहुत भाग्यशाली हैं कि अपने क्षेत्र में पौराणिक विक्रमशिला विश्वविद्यालय है, कृषि विश्वविद्यालय है और यहाँ अच्छे वैज्ञानिक और अच्छे प्रशिक्षक हमें उनसे फायदा लेना चाहिए। कार्यक्रम में कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति के साथ साथ कई पदाधिकारी व सैकड़ों किसान मौजूद थे।